देश की स्टार निशानेबाज मनु भाकर ने पेरिस ओलंपिक में इतिहास तो रच दिया, लेकिन मेडल की हैट्रिक लगाने का सपना अधूरा रह गया। मनु 25 मीटर पिस्टल इवेंट के फाइनल में मेडल से चूक गईं। वे ब्रॉन्ज के लिए हंगरी की खिलाड़ी से शूट ऑफ में पिछड़ गईं, जिसके बाद मनु थोड़ा इमोशनल नजर आईं। उनकी आंखें नम हो गईं। मुकाबले के बाद मनु भाकर ने SuryaSamachar से वीडियो कॉल पर बात की और कहा कि आगे और भी अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
मनु के लिए हमेशा
ये मनु हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ी हुई हैं, ये आप देख सकते हैं कि मनु हमारे साथ हैं। मनु, SuryaSamachar से हम हैं। बहुत बहुत बधाई सबसे पहले तो आपको इस चीज़ के लिए कि आपने एक इतिहास रचा और इतिहास इस तरीके से रचा कि दो दो मेडल आपने ब्रॉन्ज जीते और तीसरे मुकाबले में भी काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्म किया।
लड़ाई लड़ती रही लास्ट तक। यस,
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे काफ़ी खुशी है इस बात की कि मैं इंडिया की झोली में 2 मेडल्स डाल सकी और मैंने काफ़ी मेहनत की है, मेरी पूरी टीम ने काफ़ी मेहनत की है। हम आगे भी काफ़ी मेहनत करते रहेंगे और आगे भी हो सकता है तो और भी अच्छा प्रदर्शन करते रहेंगे।
लेकिन मनु, एक चीज़ की तो तारीफ करनी पड़ेगी आपको कि इतिहास में आपने नाम दर्ज कराया है, दो दो मेडल आपने हासिल किए हैं, देश की बेटी बनकर आप उभरी हैं और माँ बाप तो बेहद खुश हैं आपकी इस उपलब्धि पर।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे काफ़ी खुशी है और बस ये मोटिवेशन भी है, चाहे फोर्थ पोजीशन हो चाहे थर्ड, कि आगे भी और अच्छा करते जाना है, मेहनत करते जाना है और बहुत लोगों का सपोर्ट रहा है जिनकी वजह से मैं आज यहाँ पहुँच पाई हूँ, तो बहुत बहुत शुक्रिया।
मनु के गोल्ड से चूकने के बाद SuryaSamachar पर मनु के माता पिता ने कहा कि मनु की मेहनत में कोई कमी नहीं है, खेलों में हार जीत होती रहती है।
तो फिर मैं ये तो था कि इतनी 25 मीटर की तो मनु की मेहनत में कोई कसर ही नहीं थी, इतनी मेहनत उसने करी है 25 मीटर में बहुत ज़्यादा। फिर कहाँ चूक रहेगी, कहीं ना कहीं तो कोई न कोई गड़बड़ है। वो तो जसपाल सर ही अभी बताएंगे और मनु भी बता पाएगी कि कहाँ पे क्या कमी हुई है। उम्मीद तो मेरी भी इस मैच से ये था कि 25 मीटर में तो कोई रोक ही नहीं सकता।
वहीं मनु भाकर के ननिहाल चरखी दादरी में भी मनु की ओर से मेडल का हैट्रिक नहीं बना पाने का मलाल है, लेकिन दोनों मेडलों की रिकॉर्ड जीत पर ननिहाल में खुशी का माहौल है।
मैं मन्नू की नानी।
जी, किस तरह की तैयारी है?
खूब ज़बरदस्त तैयारी से, खूब बढ़िया। और मन्नू का जन्म यहीं हमारे कलाड़ी गांव में ही बीता था। यहीं खेल लिया करती, यहीं कूद दिया करती, यहीं सब काम यहीं पर कराया करती, बच्चों के साथ खेला करती।
दोनों भाण भाई और खूब बढ़िया माहौल था। दो मेरा पोता था उनके साथ, एक मेरा दोता और था उनके साथ, सभी के साथ वो मिल के सारे खूब खेला करते।
का प्रोग्राम है, खान पान के लिए भी आपने देखा होगा गुलगुले सेवाड़ी वगैरह सब बनाई जा रही हैं। और मनु का बचपन काफ़ी ननिहाल में बीता है। जब वो छोटी थी उसके फादर मर्चेंट नेवी में, तो जब ड्यूटी पे लंबे लंबे जाते थे तो हमारे पास काफ़ी लंबा आके वो ठहरती थी। और बचपन से उसका खेल की तरफ काफ़ी शौक रहा है, काफ़ी गेम उसने खेले हैं।
आपको बता दें कि मनु भाकर इससे पहले मौजूदा पेरिस ओलंपिक में 2 bronze medal जीत चुकी हैं। मनु भाकर ने सबसे पहले महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में bronze medal जीता था। मनु भाकर ने फिर सरबजोत सिंह के साथ 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम वर्ग में दक्षिण कोरिया को हराकर bronze medal जीता था। आज़ादी के बाद मनु भाकर एक ही ओलंपिक में 2 मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है। इससे पहले किसी भी पुरुष या महिला एथलीट ने एक ही ओलंपिक में 2 मेडल नहीं जीते हैं। SuryaSamachar के लिए फरीदाबाद से दीपक गौतम और चरखी दादरी से प्रदीप साहू की रिपोर्ट।